हेलो नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के सीकर समाचार में आपका स्वागत है। सीकर जिले के फतेहपुर में चूरू बस स्टैंड क्षेत्र के लोहारों के मोहल्ले से एक पति पत्नी के मामले का बड़ा खुलासा हुआ है। दरअसल युवक मसूद तीस वर्षीय की शादी छह साल पहले लक्ष्मणगढ़ निवासी मदीना सत्ताईस वर्षीय से हुई थी। दोनों के कोई भी संतान नहीं है। इस बात को लेकर दोनों परेशान रहते थे। गाँव में मसूद ज्वेलरी मेकिंग का काम करता था। दरअसल पुलिस पूछताछ में मदीना ने बताया कि पति घंटों तक किसी अन्य युवती से फोन पर बात करता था। ऐसे में उसे शक था कि पति के अवैध संबंध चल रहे हैं। दो जुलाई को घर में वे दोनों अकेले थे। घर वालों किसी अन्य शादी में गए थे। मौके को देखते हुए मदीना ने करीब दो तीन बजे इस घटना को अंजाम दिया, जिसके बाद शाम चार बजे परिजन लौटे तो छोटे भाई मुस्तफ़ा ने गेट खुलवाया, जिसके बाद पत्नी ने बताया कि उसने इस घटना को अंजाम दिया है और उसे मैंने नीचे उतार लिया है। इसी दौरान आनन फानन में घर वालों ने पुलिस को बिना बताए ही अंतिम कार्यक्रम कर दिया, लेकिन पत्नी के हाव भाव देखकर 9 जुलाई को सास मीना ने मदीना से पूछताछ की तो इस घटना का खुलासा हुआ। इसके बाद सास ने 9 जुलाई को मतलब सात दिन बाद कोतवाली फतेहपुरा थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई। पुलिस की पूछताछ में मदीना ने इस घटना को स्वीकार किया है। वहीं सास ने रिपोर्ट में यह भी बताया कि मदीना का डिस्पेंसरी वाले डॉक्टर से अवैध संबंध चल रहा है। इन दोनों ने ही इस घटना को अंजाम दिया है। इसी दौरान पुलिस ने इस पूरे मामले की रिपोर्ट को दर्ज करते हुए अनुसंधान शुरू कर दिया है। सो दोस्तों, ऐसी खबरें दिखाना आपको विचलित करना नहीं बल्कि सचेत करना है ताकि समाज में घटने वाली घटनाओं से बचा जा सके। तो दोस्तों, प्रदेश भर की ऐसी खबरों की जानकारी के लिए बने रहिए चैनल के साथ। अगर चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।